अथ श्री दुर्गा सप्तशती सप्तमोऽध्यायः। चण्ड और मुण्ड का वध। ध्यानम ओम ध्याय्यं रत्नपीठे शुक्कल्पथितं शृणोति श्यामलांगी न्यस्तकाङ्घ्री सरोजे शशिष्कलधरा वल्लकी वादयन्तीं कहलाराबधमाला नियमितविलसच्चोलका रक्तवस्त्रा मातंगी शंखपात्रा मधुरम धुमदा चित्रकद्भासिभालम। मैं मातंगी देवी का ध्यान करता हूँ। वे रत्नमयी सिंहासन पर बैठकर पढ़ते हुए तोते का मधुर शब्द सुन रही हैं। उनके शरीर का वर्ण श्याम है। वे अपना एक पैर कमल पर रखे हुए हैं और मस्तक पर अर्धचंद्र धारण करती हैं तथा कहलार पुष्पों की माला धारण किए वीणा बजाती हैं। उनके अंग में कसी हुई चोली शोभा पा रही है। वे लाल रंग की साड़ी पहने हाथ में शंखमय पात्र लिए हुए हैं। उनके वदन पर मधु का हल्का हल्का प्रभाव जान पड़ता है और ललाट में बेंदी शोभा दे रही है। ओम ऋषिरुवाच एक आज्ञप्तस्ते ततो दैत्याश्च चण्डमुण्डपुरोगमा चतुरंगाबलोपेता ययुर्भ्युद्यतायुधा। दो ऋषि कहते हैं, एक तदनंतर शुंभ की आज्ञा पाकर वे चंड मुंड आदि दैत्य चतुरंगिनी सेना के साथ अस्त्र शस्त्रों से सुसज्जित हो चल दिए। दो ददृशुस्ते ततो देवीमी श्रद्धासा व्यवस्थितां सिंहस्योपरि गे महती कांचने। तीन फिर गिरिराज हिमालय के सुवर्णमय ऊंचे शिखर पर पहुंचकर उन्होंने सिंह पर बैठी देवी को देखा। वे मंद मंद मुस्करा रही थीं। तीन ते वातान समादातुमुद्यम चक्ररुद्यता आकृष्ट चापासिधरास्थये तत्समीप गाह। चार उन्हें देखकर दैत्यलोग तत्परता से पकड़ने का उद्योग करने लगे। किसी ने धनुष तान लिया, किसी ने तलवार संभाली और कुछ लोग देवी के पास आकर खड़े हो गए। चार ततः कोपन चकारो चम्बिका तानरी प्रति कोपिन चास्या वदनमशी वर्णम भूद्दा। पांच तब अंबिका ने उन शत्रुओं के प्रति बड़ा क्रोध किया। उस समय क्रोध के कारण उनका मुख काला पड़ गया। पांच भ्रुकुटी कुटिलायितस्या ललाटफलकाद्रुतम काली करालवदना विनिष्क्रांतासिपाशिनी। छह ललाट में भौहें टेढ़ी हो गईं और वहां से तुरंत विकरालमुखी काली प्रकट हुई, जो तलवार और पाश लिए हुए थीं। छह विचित्र खटोंगधरा नरमाला विभूषणा द्वीपिचम परिधाना शुष्कमांसातिभैरवा। सातवें विचित्र खटवांग धारण किए और चीते के चर्म की साड़ी पहने नर मुंडों की माला से विभूषित थीं। उनके शरीर का मांस सूख गया था, केवल हड्डियों का ढांचा था, जिससे वे अत्यंत भयंकर जान पड़ती थीं। सात अतिविस्तारवदना।
जिह्वालनभीषणा निमग्ना रक्तनयना नादापुरित मुखा। आठ उनका मुख बहुत विशाल था, जीभ लपलपाने के कारण वे और भी डरावनी प्रतीत होती थीं। उनकी आंखें भीतर को धंसी हुई और कुछ लाल थीं। वे अपनी भयंकर गर्जना से संपूर्ण दिशाओं को गूंजा रही थी। आठ सा वेगेनाभिपतिता घातयन्ति महासुरा सैन्ये तत्र सुरारीनाम भक्षयत तद्बलम। नौ बड़े बड़े दैत्यों का वध करती हुई वे कालिका देवी बड़े वेग से दैत्यों की सेना पर टूट पड़ी और उन सबको भक्षण करने लगी। नौ पार्ष्णिग्राहांकुशग्राह्योधघंटास्मन्वितान समादायकहस्तेन मुखे चिक्षेप वारणा। दसवें पार्श्वरक्षकों, अंकुशधारी महावतों, योद्धाओं और घंटा सहित कितने ही हाथियों को एक ही हाथ से पकड़कर मुंह में डाल लेती थी। दस तथैव योधम तुर्गे रथ सारथीना सह निक्षिप्य वक्त्रे दशनश्च नव्यन्त्य तिभैरवम। ग्यारह इसी प्रकार घोड़े, रथ और सारथी के साथ रथी सैनिकों को मुंह में डालकर वे उन्हें बड़े भयानक रूप से चबा डालती थीं। ग्यारह एकम जग्राह केशेषु ग्रीवायामथ चाप्र पादेनाक्रम्य चैवामुर्सान्यमपोथयत। बारह किसी के बाल पकड़ लेती, किसी का गला दबा देती, किसी को पैरों से कुचल डालती और किसी को छाती के धक्के से गिराकर मार डालती थी। बारह तैर्मुक्तानि च शस्त्राणि महास्त्राणि तथासुरः मुखेन जग्राह रुषा दशनैर्मथितान्यपि। तेरह वे असुरों के छोड़े हुए बड़े बड़े अस्त्र शास्त्र मुंह से पकड़े लेती और रोष में भरकर दांतों से पीस डालती थी। तेरह बलीना तद बल सर्वमसुराना दुरात्मनाम ममर्दाभक्षेचान्यानन्यांश्चाताद्यथा। चौदह काली ने बलवान एवं दुरात्मा दैत्यों की वह सारी सेना रौंद डाली, खा डाली और कितनों को मार भगाया। चौदह असना निहता कैचित कैचित खटोंगताडिताः तारांकन जगमुविनाशम सुरा दंताग्राभेतास्था। पंद्रह कोई तलवार के घाट उतारे गए, कोई खटवांग से पीटे गए और कितने ही असुर दांतों के अग्रभाग से कुचले जाकर मृत्यु को प्राप्त हुए। पंद्रह क्षणेन तद बल सर्वमसुराना निपातितम वाचंडभिदुद्रावतान कालीमति भीषणाम। सोलह इस प्रकार देवी ने असुरों की उस सारी सेना को क्षण भर में मार गिराया। ये देख चंड उन अत्यंत भयानक काली देवी की ओर दौड़ा। सोलह शर्वर शैर महाभीमैर्भीमाशी तान महासुरः छाद्यामास चक्रश्च मुण्डः क्षिप्तैः सहस्रशः। सत्रह तथा महादैत्य मुंड ने भी अत्यंत भयंकर बाणों की वर्षा से तथा हजारों बार चलाए हुए चक्रों से उन भयानक नेत्रों वाली देवी को आच्छादित कर दिया। सत्रह तानी चक्राण्यनेकानि विषमानानि तन्मुखम बभुर्यथार्कबिंबानी सुबहुनी घनोदरम। अठारह वे अनेकों चक्र देवी के मुख में समाते हुए ऐसे जान पड़े मानो सूर्य के बहुतेरे मंडल बादलों के उदर में प्रवेश कर रहे हों। अठारह ततो जहासातिरुषा भीम भैरवनादिनी कालिकरलवक्त्रांतर दूरदर्शनोज्ज्वला। उन्नीस तब भयंकर गर्जना करने वाली काली ने अत्यंत रोष में भरकर अट्टहास किया। उस समय उनके विकराल वदन के भीतर कठिनता से देखे जा सकने वाले दांतों की प्रभा से वे अत्यंत उज्ज्वल दिखाई देती थीं। उन्नीस उत्थाय च महास हम देवी चंडमधावत गृहीत्वा चास्य केशेषु शिरस्तेनासिनाच्छिन्त। बीस देवी ने बहुत बड़ी तलवार हाथ में ले हम का उच्चारण करके चंड पर धावा किया और उसके केश पकड़कर उसी तलवार से उसका मस्तक काट डाला। बीस अथ मुंडभ्यधावतां वा चंडम निपातितम तम्प्यपात्यद्भूमौ सा खड्गाभिहितम रुषा। इक्कीस चंड को मारा गया देखकर मुंड भी देवी की ओर दौड़ा। तब देवी ने रोष में भरकर उसे भी तलवार से घायल करके धरती पर सुला दिया। इक्कीस हतशेष ततः सैन्यम वा चंडम निपातितम मुंडम च सुमहावीर्यम दिशो भेजे भयातुर। बाईस महापराक्रमी चंड और मुंड को मारा गया देख मरने से बची हुई बाकी सेना भय से व्याकुल हो चारों ओर भाग गई। बाईस शीर्षचंडस्य काली च गृहीत्वा मुंडमेव च प्राह प्रचंडेट्टहासमिश्रम्भेत्य चंडिकाम। तेईस तदनंतर काली ने चंड और मुंड का मस्तक हाथ में ले चंडिका के पास जाकर अट्टहास करते हुए कहा। तेईस मया तवात्रोपहृतो चंडमुंडो महापशु युधयज्ञे स्वयं शुभ निशुंभ च हनिष्यसि। चौबीस देवी, मैंने चंड और मुंड नामक इस दो महापशुओं को तुम्हें भेंट किया है। अब युद्ध यज्ञ में तुम शुंभ और निशुंभ का स्वयं ही वध करना। चौबीस ऋषिरुवाच। पच्चीस तावानी तो ततो वा चंडमुंडो महासुरो उवाच काली कल्याणी ललितम चंडिका वचः। छब्बीस ऋषि कहते हैं। पच्चीस वहां लाए हुए उन चंड मुंड नामक महादैत्यों को देखकर कल्याणमयी चंडी ने काली से मधुर वाणी में कहा। छब्बीस यस्माचंडम च मुंडम च गृहीत्वा त्वमुपागता चामुंडेति ततो लोकै ख्याता देवी भविष्यसि। ओम सत्ताईस देवी, तुम चंड और मुंड को लेकर मेरे पास आई हो, इसलिए संसार में चामुंडा के नाम से तुम्हारी ख्याति होगी। सत्ताईस इति श्रीमार्कंडेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी माहात्म्ये चण्डमुण्डवधो नाम सप्तमोऽध्यायः। सात उवाच दो श्लोकाः पच्चीस एवं सत्ताईस एवमादितः चार सौ उनतालीस। इस प्रकार श्रीमार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में चंड मुंड वध नामक सातवां अध्याय पूरा हुआ। सात।